हे एवरीवन, मैं हूं ममता, स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल mayra's Knockup में। आज मैं आपको विजिट कराने वाली हूं Gufa Wala Mandir Preet Vihar, जो कि बहुत ही प्यारा मंदिर है। शिव मंदिर, वैष्णो देवी मंदिर और सभी तरीके के भगवान यहाँ पर विराजमान है। मंदिर का गेट जो है वो कुछ इस तरीके का है। और मंदिर में जैसे जैसे हम एंटर करेंगे अपने राइट साइड में देखेंगे यहाँ पे शनिदेव महाराज, शनिदेव जी का मंदिर है और काफ़ी अच्छा प्यारा मंदिर बनाया हुआ है। और तो थोड़ा सा आगे चलेंगे तो अपने राइट साइड में अगेन एक आपको साईं बाबा का मंदिर मिलेगा। और आपके लेफ़्ट साइड में पूरा गार्डन का गार्डन है, पूरा खुला हुआ। बहुत ही प्यारा प्यारा ये मंदिर है। इसमें काफ़ी बड़े बड़े विशालकाय प्रतिमा है गणेश जी की, हनुमान जी की और शिव जी भगवान की। काफ़ी गुफाएं हैं इसके अंदर। वैष्णो देवी की गुफा इस मंदिर के अंदर है। सामने की ओर अगर हम जाते हैं तो आपको मिलेगा ये जूता स्टैंड, जो कि निःशुल्क है। आप यहाँ पे जूते सबमिट करवाने के बाद में अपने राइट साइड में हैंड वॉश करके या हाथ पैर धोकर भी आप मंदिर की ओर जा सकते हैं। मंदिर का प्रांगण काफ़ी खुला है, काफ़ी अच्छा वातावरण है इस मंदिर का। गार्डनिंग का काम बहुत ही प्यारा किया हुआ है। इस मंदिर में जो टेढ़े मेढ़े रास्ते बनाए हुए हैं, पूरा जंगल का एक लुक देने की कोशिश की गई है। जैसे ही हम मंदिर के सामने की तरफ बढ़ेंगे तो आपको पहले दिखाई देगी हनुमान जी की सामने मूर्ति और अपने लेफ्ट साइड में दिखाई देंगी कुछ इस तरीके के पहाड़ों पर बनाई हुई छोटी छोटी मूर्तियां, जो कि बहुत ही प्यारा लुक देता है। राइट साइड से आप अगेन अपने प्रसाद कलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से प्रसाद कलेक्ट करने के बाद में आप मंदिर में सबसे पहले जो प्रांगण में जाएंगे वो होगा आपका राइट साइड में। सन उन्नीस सौ सतासी में इस मंदिर की स्थापना की गई थी। काफ़ी छोटे रूप में इस मंदिर को बनाया गया था, लेकिन धीरे धीरे ये मंदिर मंदिर ने काफ़ी विशालकाय रूप ले लिया है। यहाँ पे आपको सभी प्रकार के देवी देवताएं मिल जाएंगे। कोई भी त्यौहार हो, चाहे वो भगवान शिव का हो, चाहे वो माता वैष्णो का हो, चाहे वो गणेश जी का हो, आपको किसी और जगह जाने की ज़रूरत ही नहीं है। सभी देवता देवी देवताओं का जो विग्रह हैं वो इस मंदिर के अंदर विराजित हैं। जैसे हम सबसे पहले इस प्रांगण में जाते हैं तो आपको मिलेंगे यहाँ पे सबसे सामने की तरफ भगवान शिव, पार्वती और साथ में यहाँ पे इसी प्रांगण के अंदर विराजित है भगवान श्री राम, सीता और लक्ष्मण जी। और उनसे थोड़ा सा आगे की ओर चलेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे हनुमान जी। और थोड़ा सा और आगे की तरफ जैसे जैसे हम मूव करेंगे तो आपको यहाँ पे कान्हा जी मिलेंगे, जो कि अकेले अकेले का रूप है, चक्रधारी कान्हा जी का रूप है। दो देवी दे, नाग देवताओं का वास है यहाँ पर। इस प्रांगण से बाहर निकलने के बाद में कुछ आपको इस तरीके का नज़ारा देखने को मिलेगा। एक विशालकाय शेर का मुंह दिखाई देगा और हनुमान जी के तरफ जाने के लिए यहाँ आपको ये सीढ़ियों का सहारा लेते हुए ऊपर की ओर जाते हुए भगवान हनुमान जी का आशीर्वाद लेते हुए लेते हुए आप माता वैष्णो की गुफा की ओर एंटर करेंगे। कुछ इस तरीके का नज़ारा था बैक साइड का। और जैसे जैसे हम हनुमान जी की तरफ बढ़ते हैं तो हनुमान जी के देखिए कितनी विशालकाय मूर्ति बनाई हुई है, बहुत ही प्यारी मूर्ति है। काफ़ी अच्छा जो इस मंदिर का एनवायरनमेंट है बहुत ही प्यारा है, एकदम मनमोहक दृश्य आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। किसी भी उम्र के यहाँ पे भक्तजन हो काफ़ी अट्रैक्ट होते हैं, चाहे वो बुज़ुर्ग हो, चाहे वो बच्चे हो, चाहे वो यंगस्टर्स हो। इस तरीके का कुछ टेढ़े मेढ़े रास्ते यहाँ पे बनाए हुए हैं। रात का समय था इसलिए आपको थोड़ा सा कैप्चर करने में मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। और इस तरीके से छोटी छोटी जो रास्ते बनाए हुए थे माता वैष्णो की तरफ जाने के लिए। और राइट साइड में आपको मिलेंगे यहाँ पे
बहुत सारे शिवलिंग यहाँ पे विराजित है एक साथ। और जैसे ही हम इस टेढ़े मेढ़े रास्तों से ऊपर की तरफ जाएंगे तो सबसे ऊपर की तरफ जाते हुए आपको दर्शन होंगे भगवान गणेश जी के। काफ़ी विशालकाय मूर्ति बनाई हुई है ये गणेश जी की, जो कि बच्चों को बहुत अट्रैक्ट करती है इस तरीके इस तरीके के टेढ़े मेढ़े रास्ते। जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ते हैं तो गणेश जी के पास पहुंचने के बाद में नीचे का नज़ारा कुछ इस तरीके का था। रात का समय था तो थोड़ा सा विजुअलिटी जो है वो थोड़ा सा कम है, उसके लिए माफ़ी चाहूँगी। इस तरीके से ये गणेश जी की मूर्ति है, बहुत ही प्यारी है। यहाँ पे सोमवार के दिन बहुत ज़्यादा रश होता है क्योंकि शिव मंदिर है और नवरात्रों में भी माता माता देवी का मंदिर गुफा है, माता देवी का दर्शन हो जाते हैं, तो यहाँ पे नवरात्रों में भी बहुत ज़्यादा रश रहता है। और मंदिर की भी जो पार्किंग है वो काफ़ी सीमित है। सो अगर आप यहाँ पे विज़िट करना चाहते हैं तो आप मेट्रो स्टेशन या शेयरिंग पब्लिक कन्वेंस के साथ ही आप, आप यहाँ पे ट्रैवल कीजिए, क्योंकि जब त्यौहार का समय होता है तो यहाँ पे बहुत मुश्किल होता है पार्किंग की।
ऊपर से जो मैंने आपको नज़ारा दिखाया था शिव जी शिवलिंग का, बहुत सारे शिवलिंग जो विराजित थे उनके बीचों बीच में एक कुंड था जिसमें पानी भरा हुआ था और लोग कॉइन डालकर उसमें अपनी विशेष को मांग रहे थे। बढ़ते हैं आगे की ओर तो इस तरीके से छोटे छोटे टेढ़े मेढ़े रास्तों की ओर बढ़ते हुए हम जाएंगे माता रानी की गुफा की तरफ। पंडित जी बाहर खड़े थे और इस तरीके से यहाँ पे
करने के मीराबाई के दर्शन करने के बाद में आप अंदर की
अंदर की ओर जाएंगे तो शेरा वाली माता की गुफा कुछ इस तरीके की थी। टेढ़े मेढ़े रास्ते बनाए हुए थे और इस तरीके की गुफाएं हर तरी हर जगह मैंने देखा है। माँ शेरा वाले की जो गुफा है वो कुछ इस तरीके की बनाई होती है। सेम वही गुफा का नज़ारा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा।
बढ़ते हैं आगे की ओर तो माता के दर्शन के बाद में यहाँ पे पंडित जी से टीका लगवाया हमने और माता के दर्शन के बाद में हम बाहर की ओर प्रसाद लेते हुए बाहर की ओर निकलते हैं। तो कुछ इस तरीके का नज़ारा था, बहुत ही प्यारा था। और दर्शन के बाद न इस गुफा में हम एग्ज़िट कुछ इस तरीके इस रास्ते से होंगे। एग्ज़िट होने के बाद में आपको अगेन वही पानी का एक तालाब देखने को मिलेगा, जो कि इस वक्त पानी अवेलेबल नहीं था, बट उसमें दो मगरमच्छ थे, एक छोटा और एक बड़ा, जो मैं आपको कैप्चर करके दिखा रही हूँ। और इस तरीके से तालाब बनाया हुआ था, बट ये अभी सूखा था, अभी इसमें पानी नहीं था। और देखिए कितनी प्यारी ये रास्ते जो बनाए हुए हैं ना, ऐसा यही भक्तजनों को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेते हैं। बहुत ही प्यारा ये नज़ारा था। आगे की ओर बढ़ते हुए हम चलते हैं भगवान शिव के दर्शन के लिए। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, कुछ इस तरीके का कैलाश पर्वत का नज़ारा था। गैया थी यहाँ पे, छोटी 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 गैया, बछिया और कुछ इस तरीके की छोटी छोटी मूर्तियाँ बनाई हुई थी। कुछ गांव का नज़ारा यहाँ पे दिखाया गया। कुछ कैलाश पर्वत पर विराजित भगवान शिव की बड़ी प्रतिमा है यहाँ पर।
भगवान शिव के दर्शन के बाद जब हम नीचे की ओर बढ़ते हैं तब आपको जाने का रास्ता मिलेगा माँ वैष्णो देवी की गुफा की ओर। कुछ इस तरीके की ये गुफा थी। बाहर एक बहुत ही बड़ा जो शेर का मुंह था वो था। कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे माँ वैष्णो देवी की गुफा में एंटर करेंगे। यहाँ पर लोग बैठकर फ़ोटो भी खिंचवा रहे थे। कुछ लोगों ने यहाँ पे घर बनाए हुए थे अपने छोटे-छोटे। कहते हैं कि माता वैष्णो देवी के यहाँ पे अगर आप आके घर बनाते हैं तो आपका घर बन जाता है, आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। तो कुछ इस तरीके से लोगों ने अपने घर बनाए हुए थे। तो जब हम यहाँ पे एंटर करते हैं, कुछ इस तरीके से एंटर करने के बाद में गुफा का नज़ारा कुछ इस कुछ इस तरीके का था, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ।
इस गुफा में हम जैसे ही एंटर करते हैं तो कुछ इस, इस स्थान पर आपको आ, हमेशा पानी भरा हुआ मिलेगा, लेकिन सर्दी की वजह से शायद यहाँ पे आज पानी अवेलेबल नहीं था। तो सूखे सूखे रास्ते से ही हम टेढ़े मेढ़े रास्तों से बढ़ते हुए आगे की ओर बढ़ते हुए मंदिर के दर्शन के लिए जा रहे हैं। गुफा का रास्ता सेम उसी तरीके से टेढ़े मेढ़े रास्ते बनाए हुए थे। काफ़ी कर्विंग गुफा थी, जो कि अब अगर आप एक तरफ से निकलते हैं तो दूसरी तरफ आपको देखने को नहीं मिलेगा। बहुत ही प्यारी ये गुफा थी। बच्चे बहुत अट्रैक्ट हो रहे थे इसे देखते हुए। और चलिए चलते हैं माता जी के दर्शन की ओर। गुफा का नज़ारा कुछ इस तरीके का था। माँ वैष्णो देवी की ये गुफा थी। तीनों पिंडियों का रूप यहाँ पे विराजित था माता का। माता के दर्शन करके हमने पंडित जी से पहले हमने यहाँ पे टीका लगवाया, माता के दर्शन किए और चलिए आगे आगे की ओर बढ़ते हैं। गुफा का नज़ारा कुछ इस तरीके का था। बहुत ही प्यारा नज़ारा था ये।
और जैसे ही हम गुफा से बाहर की ओर निकलेंगे तो आपको दर्शन होंगे भैरवनाथ जी के। कुछ इस तरीके से गुफा की दीवारों पर नक्काशियाँ की हुई थी। यहाँ पे हम भैरव बाबा के दर्शन करते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। देखिए कितना प्यारा प्यारा नक्काशी की हुई थी यहाँ पे। तो जैसे हम माँ वैष्णो देवी की गुफा से बाहर निकलते हैं तो कुछ इस तरीके का नज़ारा था। अगेन हम बाहर।
रात का समय होने की वजह से मैं आपको दर्शन नहीं करवा पाई ज्योतिर्लिंग के, जो कि भगवान शिव के कई रूपों का धारण किया हुआ बनाया हुआ था। सो उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी। तो कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओके टाटा बाय बाय। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, hit the bell icon so you can get all the notification from my YouTube.